नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड की दुनिया एक ऐसी दुनिया है जहां इंसान चार चीज़ों के लिए ही जिंदा है: सेक्स, नशाखोरी, शोहरत और पैसा। इन चार चीज़ों के अलावा बाकी सारी चीज़ें बाद में आती है और उनका कोई महत्व है भी नहीं। यहाँ रिश्ते नाते, इंसानियत, फीलिंग्स कोई मैटर नहीं करती। सेक्स आज की डेट में एक यूनिवर्सल ट्रुथ है जिसे नकारा नहीं जा सकता, लेकिन ये ज़िंदगी में इतना ही रहे जितना आटे में नमक, तो फिर इससे कोई दिक्कत, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन जब कोई इंसान हवस और वासना को अपनी अंतरात्मा में उतार लेता है तो ऐसे इंसान के लिए सेक्स से बढ़कर कुछ नहीं रहता। बॉलीवुड में ऐसे लोगों की भरमार है। ऐसा नहीं है कि बॉलीवुड से अलग इस तरह के लोग नहीं मिलेंगे, लेकिन उनकी गिनती नाम मात्र की है। लेकिन बॉलीवुड में इस तरह के लोग 99% हैं जो हवस के पुजारी हैं। बॉलीवुड की पार्टीज़ को आप अगर सामने से देख लें तो आपके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी। ये फ्री सेक्स थीम पर आधारित होती हैं। यहाँ जो बड़े-बड़े नाम वाले एक्टर्स हैं, फिल्म मेकर्स हैं, वो अपने लाइफ टाइम सेक्स टॉय बना के रखते हैं और ये एक से कहीं ज़्यादा होते हैं। एग्जाम्पल के लिए अपना ट्यूबलाइट दादू है, जिसके पास में परमानेंट सेक्स टॉय के रूप में यूलिया, जैकलीन, प्रीति, बिपाशा और डेजी शाह जैसी ढेरों एक्ट्रेस है जो दादू के एक इशारे पर चमगादड़ की तरह उल्टी लटक जाती हैं। वैसे तो बहुत सारे नाम हैं इस तरह के जो परमानेंट जुगाड़ रखते हैं, लेकिन मैं आज जिसकी बात करूंगा वो अय्याशी के मामले में दादू की ट्यूबलाइट का भी बाप है। ये प्राणी है करण जौहर उर्फ किरण जौहर चाची मुजरे वाली। किरण जौहर के बारे में कहा जाता है कि वो स्कूल के समय ट्विंकल खन्ना को जो है एक तरफा प्यार करता था, लेकिन कभी कह नहीं पाया। कॉलेज में भी दोनों साथ में थे और करण ट्विंकल की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षित था। हालांकि करण के अकॉर्डिंग उसे खुद नहीं पता था कि उसकी सेक्स ओरिएंटेशन क्या है। उसे ट्विंकल खन्ना अच्छी लगती थी, लेकिन उसके कीटाणुओं में कोई हरकत नहीं होती थी और वो इस सब से अनजान था। वैसे करण जौहर ने अपनी किताब में इस बारे में काफ़ी कुछ लिखा हुआ है। करण के बारे में यह भी कहा जाता है कि करण का और एकता कपूर का अफेयर चला था और इनका अफेयर चला था साल 2000 में। लेकिन करण ने अपनी किताब में खुद लिखा है कि उन्नीस सौ अट्ठानवे में उसे पहली बार पता चला था कि वो एक गे है और उन्नीस सौ अट्ठानवे में न्यूयॉर्क में उसने जो है पहली बार रिलेशन बनाए और सेक्स की अनुभूति प्राप्त की। बायोपिक में ये गलत समय लिखा है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये जो है 26 साल का था और बॉलीवुड में 26 साल तक कोई नेपोकिड बिना सेक्स के रुक जाए या उसकी नथ ना उतरे, ऐसा पॉसिबल हो ही नहीं सकता। किताब में इसने अपने आप को जो है फर्स्ट टाइम सेक्स के समय 26 साल का बताया है, लेकिन वो 16 साल का होगा, गलती से 26 लिख दिया होगा। लेकिन ये बहुत कंफ्यूजिंग है कि साल 2000 में करण और एकता का अफेयर कैसे चला, मतलब इनकमिंग सर्विस कौन देता था और आउटगोइंग का जिम्मा किसके सर पे था। ये वास्तव में एक रिसर्च का टॉपिक है और देश के साइंटिस्ट को इस ओर जो है थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए।
खैर, जब करण जौहर को पता चला कि वो सिर्फ इनकमिंग के लिए ही इस धरती पर आया है और आउटगोइंग सर्विस के बारे में सोचना भी उसके लिए पाप है, क्योंकि आउटगोइंग के पुर्जे की बैटरी डाउन नहीं, डेड थी। इसके बाद करण जौहर दुनिया के लिए करण था, लेकिन अंदर से ये किरण जौहर बन चुका था। किरण जौहर की ज़िंदगी में अय्याशी सबसे पहले आती है और बाकी चीज़ें बाद में। इसके शौक जो है काफ़ी चर्चाओं में भी रहते थे। शाहरुख खान अगर आज शाहरुख खान है तो उसमें एक बड़ा रोल किरण जौहर का भी है। शाहरुख अपने जवानी के दिनों से ही किरण की जो है नाल साफ करने लगा था और किरण ने उसे लेकर कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, कल हो ना हो, कभी अलविदा ना कहना, माय नेम इज खान जैसी फिल्मों से ब्रांड शाहरुख खान बना दिया। वरना शाहरुख खान से ज़्यादा टैलेंटेड लोग बॉलीवुड में आए और गायब हो गए। शाहरुख खान के बाद किरण की भूख बढ़ती चली गई और फिर इसने नए नए स्टार किड्स को लॉन्च करना शुरू कर दिया और उन्हें अपना सेक्स टॉय बना लिया। किरण के पास आज के समय में ट्यूबलाइट दादू की तरह परमानेंट जुगाड़ है, जो सिर्फ किरण की सोनी मांग भरने के लिए ही काम में आते हैं। ऐसा ही एक नाम है तरुण मनसुखानी। तरुण मनसुखानी एक डायरेक्टर और राइटर है और उन्नीस सौ अट्ठानवे से ही बॉलीवुड में काम कर रहा है, लेकिन किरण जौहर के कोठे से कभी भी बाहर नहीं निकल पाया। कुछ कुछ होता है, कभी खुशी कभी गम, कल होना हो और कभी अलविदा ना कहना में वो किरण का असिस्टेंट डायरेक्टर रहा। लेकिन साल 2008 में दोस्ताना से उसने अपना डायरेक्शन शुरू किया और सफल भी रहा। लेकिन साल 2008 के बाद 2019 में एसएसआर की फिल्म उसने डायरेक्ट की, यानी ठीक 11 साल बाद। पिछले 24 सालों में इसने दो फिल्में डायरेक्ट की हैं, चार फिल्मों में असिस्टेंट रहा है और इसके अलावा इन्हीं फिल्मों में से एक फिल्म दोस्ताना की इसने स्टोरी लिखी थी। 24 साल से बंदा मुंबई शहर में लग्जरी लाइफ जी रहा है, वो भी बिना काम के। सिर्फ दो फिल्मों में काम करके भी इसकी 10 से 12 करोड़ रुपए की नेटवर्थ कैसे होती है, ये एक बड़ा सवाल है। अब आप खुद सोच सकते हैं कि बिना काम के 10-12 करोड़ रुपए की संपत्ति बहुत आसान नहीं होती है और इसने ज़रूर ऐसा कुछ है जो सीक्रेट है, जो बताया हुआ नहीं है। वैसे ये उन्नीस सौ अट्ठानवे से ही किरण जौहर का खास रहा है और इसे फिल्में डायरेक्ट करने को कम, अपनी सर्विस कराने को ज़्यादा रखा हुआ है। हर कोई जानता है कि किरण और तरुण सिर्फ इसलिए साथ है ताकि वो गुड्डे गुड़िया का खेल खेल सके। तरुण मनसुखानी ने करुणा नाम की लड़की से साल 2004-5 में शादी की थी, लेकिन इन दोनों का 2014 में तलाक हो गया। तलाक की वजह भी किरण जौहर ही था। दरअसल करुणा को तरुण और किरण के सीक्रेट मिशन की जानकारी हो गई थी, जिससे करुणा को काफी ज्यादा दुख हुआ। करुणा ने अपने पति तरुण को बोला भी था कि उसे जो है करण जौहर से ब्रेकअप करना होगा, लेकिन तरुण जानता था कि किरण के कोठे के अलावा उसे कहीं और ठिकाना मिल ही नहीं सकता।
तरुण के पास ना काम था और ना ही काम पाने की उम्मीद, इसलिए वो किरण जौहर को छोड़ने की सोच भी नहीं सकता था। इसके बाद साल 2011 से ही तरुण और उसकी वाइफ करुणा में झगड़ा होना शुरू हो गया और फाइनली साल 2014 में दोनों ने तलाक ले लिया। तलाक के बाद करुणा ने अपने पति तरुण मनसुखानी और किरण जौहर के सीक्रेट मिशन को मीडिया में ओपन कर दिया था। लेकिन बहुत गहरी बातें जो बहुत सीक्रेट होती है वो यहाँ आसानी से दबा दी जाती है, क्योंकि हमारे देश की मेन स्ट्रीम मीडिया अब खबरें नहीं दिखाती, वो बस नेताओं और बॉलीवुड की पीआर और प्रमोशन के काम में लगी रहती है। तरुण मनसुखानी किरण जौहर की प्राइवेट प्रॉपर्टी है, जैसे दादू की प्राइवेट प्रॉपर्टी है यूलिया वंतूर। यूलिया कुछ करती धरती थोड़ी है, बस जरूरत पड़ने पर चिड़िया उड़ी खेलती है और मजे कर रही है और इंडिया में बहुत लग्जरी लाइफ जी रही है। ठीक वैसे ही तरुण है। किरण जौहर ने ऐसे ढेरों शूटर पाल रखे हैं जो किरण के एक इशारे पर फायरिंग करना शुरू कर देते हैं। वैसे ये कहना कि किरण चाची तरुण जैसों को बस अपनी नाल साफ करवाने के लिए पाल रही है, ये भी गलत होगा। तरुण जैसे लोग और भी बहुत काम में आते हैं। किरण चाची अपने ग्रुप की एक्ट्रेस को वन नाइट स्टैंड के लिए भी भेजती है और इससे उसे न सिर्फ कमाई होती है बल्कि कई बड़े-बड़े नेताओं से अच्छे संबंधों को मेंटेन करके रखती है, क्योंकि जिस तरह के कर्मकांड इस औरत के हैं ये कभी भी जेल के अंदर हो सकती है, लेकिन नेताओं और मंत्रियों से बना के रखती है तो पद्मश्री अवार्ड भी आसानी से मिल जाता है। किरण जौहर नई-नई अभिनेत्रियों को वन नाइट स्टैंड के अलावा उनका अफेयर अपने ग्रुप के नेपो किड से ही कराता है। किरण अय्याशी के मामले में सबकी अम्मा है। इसे पाकिस्तानी एक्टर से भी खासा लगाव रहता है क्योंकि वो भी इसे जो है अच्छे से सर्विस देते थे। पाकिस्तानी कलाकारों पर जब भारत में बैन लगा दिया था तो पाकिस्तानी कलाकारों ने बॉलीवुड के कई सीक्रेट्स खोले थे। पाकिस्तानी एक्टर है जिसका नाम है फवाद खान, जिसने किरण जौहर के साथ में ए दिल है मुश्किल में काम किया था। उसने एक बार बयान दिया था कि बॉलीवुड में एक से बढ़कर एक सेक्स एडिक्ट हैं, लेकिन उन सब में करण जौहर सबसे ऊपर आता है। करण जौहर के घर पर जो पार्टियां होती हैं उनमें यंग मेल एक्टर्स को बुलाया जाता है और उन्हें बिना कपड़ों के खड़े होने को बोला जाता है और इसके बाद करण जो है उनमें से किसी एक को या एक से ज़्यादा को पसंद करता है, उन्हें अपने बेडरूम में ले जाकर अपनी गाड़ी की सर्विस कराता है। इस तरह की पार्टियां आए दिन होती है और ये करण जौहर के लिए बहुत ही कॉमन बात है। फवाद ने जब ये बयान दिया तो उस समय इस बयान पर बहुत ज़्यादा चर्चा नहीं हुई, क्योंकि उस दौरान पाकिस्तानियों को बॉलीवुड में बैन किया था, तो सबको लग रहा था कि फवाद जो है जेलस की वजह से इस तरह के बयान दे रहा है। लेकिन ये आज की डेट में हर कोई जानता है कि करण हवस और ठरकपने में कितना आगे है। करण के पास आज नए नए स्टार किड्स के अलावा शाहरुख और तरुण जैसे पुराने तमंचे भी हैं, जो कभी-कभी हवाई फायर करने के भी काम आते हैं। करण की हवस का अपना एक यूनिवर्स है और इसमें तरुण जैसे कई लोग बिना काम के सरवाइव कर रहे हैं। तरुण मनसुखानी करण जौहर के लिए एक्ट्रेस को वन नाइट स्टैंड पर भेजने से लेकर पार्टियों में ड्रग्स और अय्याशी का सारा सामान अरेंज करने के भी काम आता है।
यही वजह है कि बिना काम के भी करण जो है तरुण को पाल रहा है और उससे एक के बदले दस काम ले रहा है। करण जौहर की पार्टियां बहुत पहले से चर्चा का विषय रहती है, क्योंकि इनमें अय्याशी और नशाखोरी खुल के होती है। करण के इस वासना भरे यूनिवर्स में कई और किरदार हैं जिन्हें मैं आने वाले समय में बताऊंगा। आज की इस वीडियो में इतना ही। किरण चाची को बाथरूम में याद करना। तब तक के लिए जय किरण चाची।